नमस्कार, मैं तरुण वर्मा और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि क्या Hypnotherapy रियल में काम करती है, क्या Hypnotherapy एक वैलिड टेक्निक है जिसे मेंटल डिसऑर्डर्स के इलाज में या कई सारे दूसरे मेंटल कंडीशंस के रिलीफ के लिए यूज किया जा सकता है, क्या ये सच में साइंटिफिक तरीका है mental health को बेहतर करने का। इस तरह के कुछ सवालों के जवाब दूँगा और आपको समझाऊँगा कि Hypnotherapy को किस तरह से देखा जाना चाहिए। तो आइए अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। पहले बात करेंगे कि Hypnotherapy या जिसे आम भाषा में हिप्नोसिस भी कह देते हैं, ये होता क्या है। हिप्नोसिस या Hypnotherapy एक ट्रीटमेंट ऑप्शन है, एक ऐसी इलाज की पद्धति है जिसकी मदद से कई सारी डिफरेंट mental health कंडीशंस को ठीक किया जा सकता है। इनफैक्ट बहुत सारी फिजिकल कंडीशंस को मैनेज करने के लिए भी Hypnotherapy को यूज किया जाता है। इसके लिए एक सर्टिफाइड और एक ट्रेंड हिप्नोथेरेपिस्ट एक पेशेंट को एक ट्रांस स्टेट में ले जाता है, एक ऐसा स्टेट जिसमें एक पर्सन जो होता है वो जागा हुआ होता है, सोता नहीं है, पर फिर भी वो पूरी तरह से कॉन्शियस नहीं होता, उसके मन में बहुत ज्यादा कॉन्शियस थॉट्स नहीं चल रहे होते और वो अपने थेरेपिस्ट को सुन सकता है, उसकी बातों को फॉलो कर सकता है और उसके सवालों का जवाब भी दे सकता है और वो जानता है कि वो सवालों के जवाब भी दे रहा है, क्या रिस्पॉन्स दे रहा है, पर फिर भी वो काफी हद तक डिफेंसलेस हो जाता है। अपने मन में आने वाले जो बड़े सारे तर्क होते हैं, आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, उनसे वो अपने को बाहर कर लेता है, जिसकी वजह से थेरेपिस्ट जो जो उसे कहता है पेशेंट वैसा वैसा फॉलो करने लगता है या वैसा वैसा मानने लगता है। तो जो सजेशंस या जो स्टेटमेंट्स थेरेपिस्ट यूज करता है या उस पेशेंट को कहता है वो कुछ इस तरह से डिजाइन की जाती हैं जो कि पेशेंट की mental health कंडीशन के अकॉर्डिंग होती हैं और इन्हीं सजेशंस का इंपैक्ट पड़ता है पेशेंट की mental health कंडीशन पर, जिसकी वजह से जब वो इस ट्रांस स्टेट से बाहर आ जाता है और अपनी रोजमर्रा की लाइफ को कंटिन्यू करता है तो ऐसे में जो इन सजेशंस का थेरेप्यूटिक इंपैक्ट है वो उसकी day to day mental health functioning पर देखा जाता है। तो Hypnotherapy को या किसी भी थेरेप्यूटिक टेक्निक को हम तभी असरदार कहेंगे जब वो सेशन के बाद भी, मतलब जब एक थेरेपी का सेशन किया उसके बाद भी पेशेंट की लाइफ को इंपैक्ट करे। जो भी पेशेंट ने थेरेपी के दौरान सीखा, समझा और उसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करी, उसका असर पेशेंट के day to day mental health outcomes पर देखा जाना चाहिए। मतलब जैसे मान लीजिए पेशेंट का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाने के लिए Hypnotherapy हो रही है, तो Hypnotherapy के सेशन के बाद दिखना चाहिए, पेशेंट को खुद ऐसा महसूस होना चाहिए कि दिन भर में उसके अलग-अलग एक्टिविटीज और अलग-अलग टास्क में उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया है। पहले के मुकाबले वो ज्यादा भरोसे के साथ, ज्यादा आत्मविश्वास के साथ अपने काम कर पा रहा है, अपने जो एक्शंस हैं उनको पॉजिटिवली प्लान कर पा रहा है, बहुत ही क्लैरिटी के साथ और ऑप्टिमिज्म के साथ अपने एक्शंस के रिजल्ट्स अचीव कर पा रहा है। तो इस तरह का इंपैक्ट अगर डेली लाइफ पर पेशेंट में आता है Hypnotherapy के सेशन की मदद से, तो हम कहेंगे कि Hypnotherapy का एक थेरेप्यूटिक इंपैक्ट हुआ जो कि पेशेंट पर देखने में आया। और इसी सिद्धांत पर आधारित होता है ये पूरा इलाज कि कैसे एक ट्रांस स्टेट में ले जाकर, ट्रांस मतलब एक ऐसा बेहोशी जैसा स्टेट जिसमें पेशेंट पूरी तरह से बेहोश भी नहीं है और पूरी तरह से जागा हुआ भी नहीं है। तो ऐसे स्टेट में ले जाकर अगर पेशेंट को कुछ सजेशंस दी जाएंगी, क्योंकि वो उस टाइम बहुत ही डिफेंसलेस होगा, बहुत ज्यादा तर्क नहीं करेगा, तो ऐसे में पेशेंट थेरेपिस्ट की बातों को सुनेगा, मानेगा और उसे भरोसे के साथ अपनाएगा, या ये कहें कि वो कन्विंस हो जाएगा, जिससे कि उसके माइंड में सबकॉन्शियस लेवल पर एक बदलाव आएगा जिसका कि असर उसके डेली लाइफ में देखने में आएगा। अब सुनने में थोड़ा लग सकता है कि ये ट्रांस स्टेट क्या होता है, क्या पेशेंट को आप कंट्रोल पूरी तरह से थेरेपिस्ट के हाथ में चला जाता है? ऐसा नहीं है। ट्रांस स्टेट अक्सर हम रोजमर्रा की लाइफ में भी एक्सपीरियंस करते हैं, जैसे कि कई लोग डे ड्रीमिंग करने लगते हैं, कुछ देर के लिए अपने एनवायरनमेंट से कट जाते हैं और अपनी सोच में डूब जाते हैं, वो भी एक तरह का ट्रांस स्टेट होता है। कई बार कोई किताब पढ़ते समय या कोई फिल्म देखते समय या यूट्यूब पर या किसी वीडियो में कुछ लेक्चर सुनते समय भी लोग इतने खो जाते हैं, इतने डूब जाते हैं कि वो भी एक तरह का ट्रांस स्टेट होता है, जिसमें कि जो भी चर्चा हो रही होती है या जो भी वो सुन रहे होते हैं उसको इतने डिफेंसलेस मैनर में सुनते हैं कि उनकी सोच और उनका जो व्यू पॉइंट है वो बदलने लगता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने पैसिव तरीके से उन चर्चाओं को सुना है या जो भी कहा जा रहा था उसको उन्होंने गहराई से सुना है, समझा है। तो ऐसे बहुत सारे ट्रांस वाले स्टेट हम दिन भर में एक्सपीरियंस कर लेते हैं। अब एक और सवाल आता है कि क्या हिप्नोसिस और Hypnotherapy एक ही चीज है? इसका जवाब है हां और ना। हिप्नोसिस एक ऐसा टेक्निक है, एक ऐसा तरीका है जिससे कि लोग जो है वो ट्रांस स्टेट में चले जा सकते हैं और जिसमें कि उनको सजेशंस दी जा सकती हैं जिसको कि वो मान लेते हैं। और Hypnotherapy इसी हिप्नोसिस का इस्तेमाल है जो कि किसी की mental health कंडीशन को बेटर करने में किया जाता है। तो हिप्नोसिस तो एक मोटे तौर पर एक जनरल टेक्निक है। हिप्नोसिस को किसी भी तरह से यूज किया जा सकता है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को लेकर, आपके किसी परिवार के सदस्य को लेकर आपके विचार को बदलना है, आप तर्क से अपने उन विचारों को नहीं बदल पा रहे, आपके कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हुई थी, कॉन्फ्लिक्ट हुए थे, जिसकी वजह से आप अपने उस घर के सगे संबंधी के लिए अपना नजरिया पॉजिटिव नहीं बना पा रहे, तो हिप्नोसिस की मदद से आप उस व्यक्ति के प्रति अपना पूरा नजरिया बदल सकते हैं। एक हिप्नोटिस्ट आपको ऐसी सजेशंस दे सकता है जिससे कि आपका रवैया अपने उस जान पहचान के व्यक्ति के प्रति बदल जाए। तो ये तो हुआ सिर्फ हिप्नोसिस, पर जब डिप्रेशन, एंजाइटी, एडिक्शन, पीटीएसडी या कुछ दूसरे ऐसे mental health प्रॉब्लम्स के लिए जब इन्हीं टेक्निक्स को यूज किया जाएगा तो उसे Hypnotherapy बोला जाएगा। अब एक और सवाल आता है कि हिप्नोसिस काम कैसे करता है। अब जैसा कि बताया कि Hypnotherapy में या हिप्नोसिस में एक थेरेपिस्ट या एक हिप्नोटिस्ट आपको पहले तो एक ट्रांस के स्टेट में ले जाएगा जिसमें कि वो आपको कुछ रिलैक्सेशन एक्सरसाइज बताएगा, आपको रिलैक्स होने के लिए कहेगा, आपको अपनी बातों पर ध्यान देने के लिए बोलेगा, या किसी एक पॉइंट पर भी आपका ध्यान दिला सकता है। जैसे कि आपको कह सकता है आपके विजुअल फील्ड में आपके सामने दीवार पर कोई पॉइंट है या दीवार पर कोई छोटा सा कोई स्पॉट है या कोई हल्का सा चित्र बना है, उसकी तरफ देखते रहो और पूरा फोकस अपना उस पॉइंट पर लेकर जाओ। धीरे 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 आपकी आंखें भारी हो जाती हैं, आप थोड़े सुस्त होने लगते हो, आपको नींद सी महसूस होने लगती है और थेरेपिस्ट आपको कुछ सजेशंस देकर धीरे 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 आपको बहुत ही सबकॉन्शियस से मेंटल स्टेट में ले जाता है। इसमें आप काफी रिलैक्स्ड फील करते हो। फिर इसके बाद थेरेपिस्ट कुछ गाइडेड सजेशंस देगा जिनका कि कोई थेरेप्यूटिक गोल होगा, जैसा कि बताया। हिप्नोसिस के अंदर एक पर्सन जो होता है वो बहुत सारी सजेशंस के लिए जो कि उसे दी जा रही हैं उनके लिए ओपन हो जाता है। आमतौर पर जब आप कोई मोटिवेशनल स्पीच सुनते हो या जब कोई थेरेपिस्ट होता है या कोई आपका वेल विशर होता है जो कि आपको कोई चीज समझा रहा है, तो आप सुनोगे तो बहुत सारी चीजें, बट आप उनमें से केवल एक या दो पर ही ज्यादा फोकस लेकर जाओगे और आप पूरी बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दोगे। क्यों? क्योंकि आपके कुछ बायसेस हैं, कुछ आपकी पहले से कुछ अवधारणा है जिसके हिसाब से कोई बात सुन रहे हो। आप केवल एक ही चीज के ऊपर ध्यान दे रहे हो क्योंकि आपको वो ज्यादा इंटरेस्ट की लग रही है, या कई सारी बातों से आप राजी नहीं होते इसलिए आप थोड़े आर्ग्यूमेंटेटिव मूड में रहते हो। आपके मन में रहता है कि जैसे ही अपनी बात खत्म करें तो मैं अपना पॉइंट रखूंगा या रखूंगी। तो कहीं ना कहीं माइंड के अंदर एक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा होता है, एक स्ट्रगल चल रही होती है, जिस वजह से आप पूरी बात पर अटेंशन नहीं दे पाते और पूरी बात को कंप्लीट वे में सुन नहीं पाते, ग्रहण नहीं कर पाते, समझ नहीं पाते। हिप्नोसिस के अंदर यही काम बहुत आसान हो जाता है कि एक थेरेपिस्ट जितनी भी सजेशंस देता है आप उसको बिना किसी आर्ग्यूमेंट के, बिना किसी रेजिस्टेंस के एज इट इज सुनते हो, एज इट इज उसको एक्सेप्ट करते हो, उसमें बिलीव करते हो, कन्विंस हो जाते हो, जिसकी वजह से आपकी सोच बदलने लगती है। तो यही एक मेन मैकेनिज्म है जिसमें कि हम अपने कॉन्शियस स्टेट में जब हम सोच रहे होते हैं, किसी से बात कर रहे होते हैं, तो हम थोड़े से बायस्ड होते हैं, जबकि हिप्नोसिस के अंदर बायसेस नहीं रहते, जिसकी वजह से हिप्नोसिस काम कर पाती है, सजेशंस हमारे ऊपर इफेक्ट ला पाती हैं। अब एक सवाल आता है कि हिप्नोसिस के दौरान हमारे ब्रेन में क्या हो रहा होता है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के कुछ रिसर्चर्स ने सत्तावन लोगों के ब्रेन को स्टडी किया जिन पर कि हिप्नोसिस किया जा रहा था। तो वैज्ञानिकों ने बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें देखी। वैज्ञानिकों ने पाया कि लोगों के दिमाग में वो वाले दो हिस्से एक्टिवेटेड थे जो कि हमारे शरीर में चलने वाली जो गतिविधियां हैं, फिजिकल प्रोसेसेस या बॉडीली जो भी मैकेनिज्म प्रोसेसेस हैं, उनके कंट्रोल और प्रोसेसिंग से जुड़े होते हैं। मतलब कि हमारे शरीर में क्या चल रहा है, हमारे शरीर के प्रति हम कितने अवेयर हैं, शरीर कितना रिलैक्स्ड है, इस चीज को समझने देखने वाला जो दिमाग का हिस्सा है वो ज्यादा एक्टिवेटेड था और इसको कंट्रोल करने वाला हिस्सा भी ज्यादा एक्टिवेटेड था।
साथ ही हमारे दिमाग का एक हिस्सा डीएक्टिवेटेड था। ये वो हिस्सा था जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे एक्शंस और उन एक्शंस की अवेयरनेस के कनेक्शन के लिए। मतलब हम कोई एक्शन लेते हैं, जैसे कि मैं बोल रहा हूँ, साथ ही साथ मैं अवेयर हूँ कि मैं बोल रहा हूँ, मेरी जागरूकता कि मैं बोल रहा हूँ और साथ ही जो मैं बोल रहा हूँ, इन दोनों के बीच एक कनेक्शन है। मैं कह सकता हूँ कि मेरे को कौन से शब्दों का चुनाव करना है, क्या बोलना है, कितना बोलना है, दिमाग में कौन से विचार आ रहे हैं जिनको कि मुझे कहना है, किस तरह से बोलना है, इन सब चीजों के बीच एक तालमेल है। तो हिप्नोसिस के दौरान वो ब्रेन के कनेक्शंस एक्टिवेटेड नहीं होते या डिस्कनेक्टेड होते हैं जो कि एक्शंस की अवेयरनेस और एक्शंस को कनेक्ट करते हैं। मतलब यह हुआ कि मैं एक्शन तो ले रहा हूँ पर मैं अवेयर नहीं हूँ कि मैंने क्या एक्शन लिया, या मैं अवेयर तो हूँ कि मैंने कोई एक्शन लिया पर एक्चुअल में वो एक्शन मैंने लिया नहीं। या इसे दूसरी तरह से भी देख सकते हैं कि मैं अवेयर हूँ कुछ ऐसी एक्शंस के लिए, कुछ ऐसा कहने, करने या सोचने के लिए जो कि एक्चुअली मैंने किया नहीं। अब ये जो फाइंडिंग है ये बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये बताती है कि हिप्नोसिस हमारे दिमाग में काम कैसे करता है सबकॉन्शियस लेवल पर। कॉन्शियसली अपने एक्शंस को कंट्रोल करने का मतलब है, जैसे कि मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ या मान लीजिए मैं चल रहा हूँ, खा रहा हूँ, मैं अवेयर हूँ, पर हिप्नोसिस को हम कब कहेंगे कि वो काम कर रही है? जब हमारे दिमाग के एक्शन के एरियाज तो एक्टिवेटेड हैं पर अवेयरनेस के एरियाज एक्टिवेटेड नहीं है। कि जैसे मेरे अंदर कुछ हो तो रहा है, मैं कुछ सोच तो रहा हूँ, मेरे दिमाग में कुछ एक्टिविटीज चल रही हैं, पर मैं जागरूक नहीं हूँ कि मेरे दिमाग में ये सब हो रहा है। मतलब कि दिमाग के अंदर जो थेरेपिस्ट जो सजेशंस दे रहा है वो स्टोर हो रही हैं, थेरेपिस्ट जो मुझे बोल रहा है सोचने के लिए, विचार करने के लिए, वो मैं सोच रहा हूँ, विचार कर रहा हूँ, मान रहा हूँ, पर मैं इस चीज के लिए जागरूक नहीं हूँ कि वो मैं कर रहा हूँ। तो इस तरह के जो प्रोसेसेस हैं वो दिमाग में देखे जाते हैं ब्रेन इमेजिंग स्टडीज में, इस तरह के एरियाज ज्यादा प्रोमिनेंटली हाईलाइट हो जाते हैं। तो इससे पता चलता है कि हिप्नोसिस हमारे दिमाग में काम कर रहा होता है, तभी हमारे ऊपर उसके असर आते हैं। अब कई लोगों के मन में एक सवाल आता है कि ये जो हिप्नोसिस, Hypnotherapy है, क्या ये बस एक प्लेसिबो इफेक्ट है कि बस कुछ बोल दिया, किसी ने मान लिया और करने लग गया? क्या ये ऐसी चीज है जैसे कि मान लीजिए किसी ट्रस्टवर्दी पर्सन ने आपको कहा कि आप एक्सरसाइज कर लेना, एक्सरसाइज करने से तो सारी mental health प्रॉब्लम्स दूर होती हैं, आप करने लग गए एक्सरसाइज तो आप पर सच में एक्सरसाइज काम करने लग गई। या अगर आपको कहा कि ये दवा खा लेना, इस दवा से बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तो भले ही दवा का असर 20, 25, 30 प्रतिशत ही आता हो, पर आप पर 70 प्रतिशत असर आ जाएगा क्योंकि आप डॉक्टर में बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं। तो क्या ये जो पूरा Hypnotherapy है ये भी ऐसा ही है कि आप बस थेरेपिस्ट पर भरोसा कर रहे हैं या उस टेक्निक पर भरोसा कर रहे हैं इसलिए आप पर असर कर रही है, या सच में Hypnotherapy काम करती है? सच में ये जो ट्रांस स्टेट में सजेशंस दी जाती हैं ये एक्चुअल में आप पर इंपैक्ट ला रही हैं? तो इस चीज को समझने में भी वैज्ञानिकों ने अपना काफी दिमाग खर्च किया है। तो जो वैज्ञानिक है उनका ऐसा देखना है कि हिप्नोसिस का जो इंपैक्ट है वो हमारे ब्रेन पर, हमारे mental health पर प्लेसिबो के मुकाबले ज्यादा देखने में आता है। मतलब ज्यादा बेहतर असर हिप्नोसिस लेकर आता है प्लेसिबो के मुकाबले।
तो वैज्ञानिक कहते हैं कि जैसे कॉग्निटिव थेरेपी होती है, बिहेवियर थेरेपी होती है, मतलब अपने थॉट्स में और बिहेवियर में लाए जाने वाला जो चेंज है, जैसे वो लोगों पर ज्यादा अच्छा असर लाता है प्लेसिबो के मुकाबले, वैसे ही हिप्नोसिस भी लोगों में प्लेसिबो के मुकाबले ज्यादा अच्छा असर लाती है। मतलब कोई टेक्निक जब लगाई जाती है अपने बिहेवियर और थॉट्स को चेंज करने में, तो वो असर लाती है। लोगों के व्यवहार, लोगों की सोच में एक्चुअल में बदलाव आते हैं, जिसकी वजह से उनकी mental health अच्छी होती है। उसी तरह से हिप्नोसिस का भी इफेक्ट आता है। तो अब एक सवाल आता है कि क्या हिप्नोसिस के कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं? हिप्नोसिस के ना के बराबर कोई भी साइड इफेक्ट्स या कोई रिस्क होते हैं। अगर हिप्नोसिस एक ट्रेंड, एक सर्टिफाइड, एक लाइसेंस्ड हिप्नोथेरेपिस्ट के द्वारा कंडक्ट की जाएगी तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स देखने में नहीं आएंगे। बहुत ही सेफ, बहुत ही अच्छा ऑल्टरनेटिव ऑप्शन है उन लोगों के लिए जिन पर दवाइयां या थेरेपी काम नहीं कर रही हैं, मतलब जब सीबीटी काम नहीं कर रही है। पर कुछ लोगों में माइल्ड से मॉडरेट लेवल के कुछ सिम्टम्स देखने में आ सकते हैं। जैसे कुछ लोग कह सकते हैं उनका सरदर्द होने लगा, कुछ लोग कह सकते हैं उनको थोड़ा चक्कर सा महसूस हुआ हिप्नोसिस के बाद, मतलब सेशन के बाद। सेशन करीब 40 से 50 मिनट या एक घंटे तक कंडक्ट किया जा सकता है, क्योंकि इसके अंदर कई सारे स्टेजेस पर, कई सारे स्टेप्स पर Hypnotherapy की जाती है। तो कई पेशेंट बताते हैं कि सेशन के बाद थोड़ा चक्कर सा महसूस हो रहा है, सरदर्द महसूस हो रहा है, कुछ लोगों में थोड़ी घबराहट, चिंता भी बढ़ जाती है, तो कुछ लोगों को बहुत ज्यादा नींद आती है। तो ये कुछ ऐसे माइल्ड मॉडरेट से सिम्टम्स हैं जो कुछ लोग एक्सपीरियंस करते हैं, पर ये भी थोड़ी देर के बाद सिम्टम्स चले जाते हैं। अब एक सवाल आता है कि क्या ये जो थेरेपी है ये डॉक्टर्स के द्वारा रिकमेंड की जाती है? क्या डॉक्टर्स इसे एक्टिवली रिकमेंड करते हैं पेशेंट्स को कि आप Hypnotherapy ले लो, Hypnotherapy से आपको ये फायदे होंगे, वो फायदे होंगे? क्योंकि रिसर्च तो बताता है कि Hypnotherapy काम करती है, पर क्या डॉक्टर्स इसमें भरोसा करते हैं? डॉक्टर्स इसे पूरे मन से, पूरे कन्विक्शन से क्या लोगों को रिकमेंड कर पाते हैं? तो इसमें यह ध्यान देने की चीज है कि ज्यादातर डॉक्टर्स, मतलब साइकेट्रिस्ट या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, बहुत एक्टिवली Hypnotherapy को यूज नहीं करते या उसे रिकमेंड भी नहीं करते। वैसे तो दुनिया भर में डॉक्टरों के जो मत हैं, ओपिनियन है, वो बटे हुए हैं। साइंस की जहां तक बात आती है तो क्योंकि डॉक्टर्स मानते हैं कि हाँ ये काम करती है, इसलिए वो रिकमेंड कर देते हैं। या कोई पेशेंट अगर बोले कि मुझे ये लेनी है तो मुझे क्या इन इन सिम्टम्स में असर पड़ेगा, तो डॉक्टर्स उसमें हामी भर सकते हैं, वो कह सकते हैं कि हाँ आप पर असर कर सकती है तो आप ले लो। पर अगर एक साइकाइट्रिस्ट को दवाओं के अलावा अगर कोई ट्रीटमेंट रिकमेंड करना होगा तो मैक्सिमम केसेस के अंदर वो सीबीटी ही रिकमेंड करेंगे। किसी भी तरह का मेंटल पेन या फिजिकल पेन की मैनेजमेंट के लिए Hypnotherapy बहुत ही लास्ट ऑप्शन के तौर पर देखा जाता है। कुछ डॉक्टर्स हैं जो कि खुद कंडक्ट करते हैं, वो तो इसमें बिलीव करेंगे, वो तो ज्यादातर लोगों को कहेंगे कि आप Hypnotherapy ले लो। इनफैक्ट वो तो उन कंडीशंस में भी बोलने लगते हैं जिन कंडीशंस के लिए कोई खासा रिसर्च भी नहीं हुआ है, जिस पर बहुत ज्यादा अच्छा एविडेंस भी मौजूद नहीं है। तो ऐसे कई डॉक्टर्स क्योंकि उनका Hypnotherapy पर बिलीफ है इसलिए वो सबको रिकमेंड करने लगते हैं। और Hypnotherapy और हिप्नोटिज्म, हिप्नोसिस, इसमें बहुत सारा फ्रॉड भी चलता है। बहुत सारे ऐसे लोग छोटे मोटे कोर्सेज करके बैठे हैं जो कि Hypnotherapy करा रहे हैं दूसरों को।
क्योंकि Hypnotherapy जो है वो बड़ा अट्रैक्टिव ट्रीटमेंट ऑप्शन लगता है कि माइंड को कोई हिप्नोटाइज करेगा, माइंड के अंदर हमारे गहरे में घुसेगा और हमारे मन की बहुत सारी परतें बाहर निकालेगा, हमारे को बहुत सारी सजेशंस देगा और हमें ठीक कर देगा। या हिप्नोसिस के साथ जो आम धारणा जुड़ी होती है वो ये कि उनके माइंड के गहरे में जाकर एक थेरेपिस्ट जो है गहरे में छुपी हुई बातें निकाल लेगा, हिडन थॉट्स और हिडन उनकी जो इमोशंस हैं उसको पता कर लेगा, या पास्ट की बैठी कुछ मेमोरीज को बाहर निकाल देगा और जिसकी वजह से लोग ठीक हो जाएंगे, लोगों के बारे में बहुत कुछ थेरेपिस्ट को पता चलेगा और जिससे कि लोग हील होंगे। इस तरह की धारणा से, इस तरह के, के कंसेप्शन से बचना चाहिए। और यही एक कारण होता है कि क्यों बहुत से डॉक्टर जानते हुए भी कि Hypnotherapy एक साइंटिफिक मेथड है, फिर भी इसे रिकमेंड नहीं करते, क्योंकि इसके मिसयूज होने के चांस बहुत ज्यादा हैं। अभी इस टाइम हिंदुस्तान में या दुनिया भर के देशों में हम एक ऐसे स्टेज पर हैं जहां पर ज्यादा से ज्यादा लोगों को यह कहने की जरूरत है, यह समझाने की जरूरत है कि कैसे वो ज्यादा इफेक्टिव और ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग असर लाने वाले ट्रीटमेंट्स को अपनाएं। तो वहीं Hypnotherapy जो है वो लोग एक बहुत ही फैशन की तरह यूज करने लगते हैं। ऐसा लगता है कि mental health के लिए ट्रीटमेंट चाहिए तो Hypnotherapy होनी चाहिए, Hypnotherapy कुछ जादू कर देगी। और यहीं पर चूक हो जाती है क्योंकि Hypnotherapy कुछ जादू नहीं करती। ये बहुत बेसिक सा मेथड है जो कि कई मामलों में अगर लोग ट्रेंड हो जाएं खुद पर करने के लिए, थेरेपिस्ट की मदद से करा लिया, उसके बाद वो खुद पर भी कर सकते हैं, कोई ऑडियो सुनकर भी इसको किया जा सकता है। इनफैक्ट यूट्यूब पर बहुत सारी ऐसी ऑडियोज हैं जिनको सुनकर एक ट्रांस स्टेट में जाकर लोग अपने ऊपर वही इफेक्ट ला सकते हैं जो कि एक थेरेपिस्ट भी लाता है। हालांकि थेरेपिस्ट जो होता है वो आपके सिम्टम्स के हिसाब से सारी की सारी सजेशंस डिजाइन करता है और यूट्यूब पर जो वीडियोज हैं वो तो बस बेसिक सी बातें करते हैं, बेसिक सी स्टेटमेंट सब लोगों के लिए बना देते हैं, इसलिए वहां पर एक्यूरेसी नहीं होती। पर फिर भी Hypnotherapy के साथ जो बहुत सारा जो, जो मिथ जुड़ा है, बहुत सारा जो एकदम फैसिनेशन जुड़ा है, उसकी वजह से बहुत सारे लोग मिसगाइड हो जाते हैं, जिस वजह से बहुत से डॉक्टर्स इसको रिकमेंड करना पसंद नहीं करते। और एज अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मैं भी इसको बहुत ज्यादा रिकमेंड नहीं करता। पर कोई अगर लेना चाहता है और किसी ऐसी कंडीशन के लिए जिसका कि रिसर्च एविडेंस मौजूद है और जिस पर ये ट्रीटमेंट लगता है कि काम करेगा, उसके लिए मैं लोगों को कह देता हूं कि हाँ, आप जाके किसी ट्रेंड हिप्नोथेरेपिस्ट से ट्रीटमेंट ले सकते हैं। पर वहीं बहुत से दूसरे डॉक्टर्स जो कि इसको एक्टिवली यूज करते हैं या इसे रिकमेंड करते हैं, वो ऐसा मानते हैं कि बहुत सारी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें कि लोगों को कई साल लग जाते हैं उससे बाहर निकलने में, उसमें बहुत फास्ट रिकवरी और फास्ट ट्रीटमेंट हो सकता है Hypnotherapy की मदद से, और उस चीज के लिए लोगों को रिकमेंड कर देना चाहिए। तो इसलिए हर तरह के मतों में डॉक्टर जो है वो बटे हुए हैं। तो जैसा मैंने बताया कि ज्यादातर डॉक्टर्स इस बात पर पहले ध्यान देंगे कि किस तरह का सिम्टम पेशेंट का Hypnotherapy से ठीक हो सकता है और किस तरह का नहीं हो सकता, उसी बेसिस पर लोगों को रिकमेंड करेंगे। ये नहीं कि कोई भी बीमारी है उसके लिए Hypnotherapy रिकमेंड कर दी। तो फिर ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं, किस तरह की समस्याओं के लिए Hypnotherapy को रिकमेंड किया जा सकता है? जैसा कि बताया कि बहुत सारे जो प्रैक्टिशनर्स हैं वो करीब करीब किसी भी कंडीशन के लिए Hypnotherapy देने को तैयार हो जाते हैं, पर रिसर्च जो है वो बताती है कि कुछ ही कंडीशंस पर वैज्ञानिकों को कन्विंसिंग एविडेंस मिला है कि Hypnotherapy कुछ कंडीशंस पर काम कर सकती है या कुछ ही पर काम करती हुई पाई जाती है।
जैसे एक होता है पेन मैनेजमेंट, मतलब जैसे मान लीजिए कैंसर का पेशेंट है या कोई बहुत फिजिकल डिसीज या इलनेस है जिसमें कि बहुत ज्यादा पेन होता है, शरीर में बहुत ज्यादा दर्द होता है, या बैक पेन की प्रॉब्लम्स है, हड्डियों की, मांसपेशियों की प्रॉब्लम्स है, इस तरह के जो पेन होते हैं जो कि फिजिकल नेचर के होते हैं, या फिर ऐसा पेन जो कि साइकोलॉजिकल नेचर का है, जैसे कि साइकोजेनिक पेन डिसऑर्डर्स होते हैं जिसके अंदर लोगों को शरीर में पेन तो महसूस होता है पर उसका कोई फिजिकल कॉज नहीं होता। तो इस तरह की कंडीशंस में Hypnotherapy का यूज बहुत अच्छा देखा गया है। इसी के साथ इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम में भी Hypnotherapy का अच्छा रोल होता है। पोस्ट ट्रोमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर और इंसोम्निया, ये दो ऐसे मेंटल डिसऑर्डर्स हैं जिनमें Hypnotherapy का बहुत अच्छा असर देखा गया है। फिर वही कुछ ऐसे और mental health कंडीशंस हैं जिसमें थोड़ा बहुत कन्विंसिंग एविडेंस मौजूद है, मतलब कुछ ही मामलों में कुछ ही लोगों को रिकमेंड किया जा सकता है Hypnotherapy. वो होते हैं डिप्रेसिव डिसऑर्डर, एंजाइटी डिसऑर्डर्स। फिर आता है स्मोकिंग सेसेशन, मतलब स्मोकिंग की एडिक्शन को छुड़ाने में भी थोड़ा बहुत अच्छा एविडेंस मौजूद है। साथ ही वेट लॉस करने में भी हिप्नोसिस का इफेक्ट देखा गया है। तो यही कुछ कंडीशंस हैं जिसमें कि हिप्नोसिस काम कर सकती है। पर आप पाएंगे हिप्नोथेरेपिस्ट किसी भी प्रॉब्लम के लिए इलाज दे रहे हैं, स्किज़ोफ्रेनिया में दे रहे हैं, बायपोलर में दे रहे हैं, सीवियर कंडीशंस में भी दे रहे हैं, जो कि पूरी तरह से गलत प्रैक्टिस है। इस तरह से नहीं किया जा सकता Hypnotherapy. Hypnotherapy या तो माइल्ड केसेस में किया जा सकता है, माइल्ड डिप्रेशन, माइल्ड एंजाइटी, या फिर जैसे पेन की कंडीशंस बताई इनमें यूज हो सकती है। तो ये रही पूरी जानकारी Hypnotherapy और हिप्नोसिस के लिए। यहां मैंने कोई रिसर्च आपसे डिस्कस नहीं किए कि लेटेस्ट एविडेंस क्या बताता है या जो सारे रिसर्चेस का जो निचोड़ है जो कि मेटा एनालिसिस में देखा गया है वो क्या कहता है। इस वीडियो में मैंने आपको हाल के मौजूदा एविडेंस पर ज्यादा बात नहीं की, जस्ट एक बेसिक, एक जनरल पर्सपेक्टिव दिया कि हिप्नोसिस क्या होती है, कैसे काम करती है और किन कंडीशंस पर काम कर सकती है और क्यों ये काम करती हुई दिखाई देती है। तो Hypnotherapy अगर देखा जाए तो एक अच्छा तरीका है, काफी सारे लोगों को इससे रिलीफ मिल सकता है। कुछ मन में बैठी इनसिक्योरिटीज या फियर्स हैं जिनके लिए Hypnotherapy कई लोगों पर असर लाती है। पर अगर मेंटल डिसऑर्डर्स की बात की जाए तो ना के बराबर ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें कि Hypnotherapy इफेक्टिव होती है, और अगर होती भी है तो केवल माइल्ड लेवल के जो डिसऑर्डर्स हैं बस उसी में ये इफेक्टिव देखी गई है। पर क्योंकि एक साइंटिफिक टेक्निक है, बहुत अच्छा रिसर्च इस पर हुआ है और होता रहता है रिसर्च, आगे भी होता रहेगा, इनफैक्ट और नए-नए तरीकों से भी रिसर्च किया जाएगा, इसकी टेक्निक को भी मॉडिफाई किया जा रहा है, नए-नए तरीके से लोगों पर इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। तो बहुत सारा रिसर्च एविडेंस कुछ ना कुछ नए-नए फाइंडिंग्स देता रहता है, इसलिए इसे एक अच्छे ट्रीटमेंट के तौर पर कंसीडर किया जा सकता है। पर सबसे जरूरी चीज, इसके बड़े-बड़े दावों से बचना चाहिए और इससे रिलेटेड जो मिथ हैं उनको दूर करना चाहिए, क्योंकि जो गलत धारणाएं बैठी हुई हैं Hypnotherapy को लेकर वो लोगों का नुकसान ज्यादा करती हैं। जैसे कई सारे दूसरे और ऑल्टरनेटिव मेडिसिन वाली अप्रोचेज हैं जो कि लोग ले लेते हैं, जैसे कि होम्योपैथी हो गया या कई दूसरे देसी इलाज हो गए, या जैसे रेकी वाले ट्रीटमेंट हो गए जिसको कि समझा जाता है कि ये एनर्जी हीलिंग वाले टेक्निक्स हैं, इनसे आपके चक्रास हील हो जाते हैं, ना जाने क्या-क्या इस तरह की जो कंसेप्शंस हैं, इस तरह के बहुत सारे ट्रीटमेंट बाहर मार्केट में अवेलेबल हैं। लोग इसमें किसी ना किसी तरह से ट्रेन हो रहे हैं और सारी दुनिया को ये सिखा रहे हैं, बता रहे हैं कि सारी तरह की मेंटल डिसऑर्डर्स ठीक हो सकते हैं।
इन चीजों से बचने की जरूरत है। अगर इतनी भी अगर अंडरस्टैंडिंग लोगों में आ जाती है, इतना भी लोग समझ जाते हैं कि ये जो mental health कंडीशंस हैं ये एक्चुअल में काफी सीवियर होती हैं, इनके कारण बहुत गहरे में बैठे होते हैं। हर व्यक्ति जो है वो Hypnotherapy या रेकी या इन सबसे हील नहीं हो सकता। इनफैक्ट रेकी को तो एक स्यूडो साइंस ही माना जाता है, नकली की साइंस है, साइंस ही नहीं है वो, उसका कोई आधार ही नहीं है। पर Hypnotherapy का आधार है। इनफैक्ट Hypnotherapy सबसे पहले जो साइकोथेरेपीज डेवलप हुई थी उनमें से एक है। डेढ़ सौ सालों से भी ज्यादा पुराना इसका इतिहास है जिसमें कि ये लोगों को इंप्रूव करने में यूज की जाती रही हैं, जबकि बाकी की थेरेपीज चालीस पचास साल पुरानी ही हैं। इसलिए थोड़ा समझदारी के साथ इस ट्रीटमेंट को अप्रोच करें और इस तरह के जितने भी ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट्स हैं पहले देखें, समझें कि इन ट्रीटमेंट से कितना असर आ सकता है और किन कंडीशंस में आ सकता है। सिर्फ इसलिए कि इसको प्रचार किया जा रहा है, इसको प्रमोट किया जा रहा है, तो अपने विश्वास की वजह से या अपने कन्विक्शन या अपने किसी फेथ की वजह से एकदम अंधाधुंध इन ट्रीटमेंट्स को लेना शुरू करें, उसमें नुकसान होगा, बेकार में टाइम वेस्ट होगा और कुछ नहीं है। असर कुछ आएगा नहीं, छोटा मोटा असर आ जाएगा जिसको कि लोग सोचेंगे बहुत बड़ा असर आ गया, पर ये जो असर है ये लंबे टाइम तक नहीं टिकेगा। इसलिए जेन्युइन ट्रीटमेंट्स और वैलिड इलाजों की तरफ बढ़ना जरूरी है। उसके ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो फिर ये Hypnotherapy और ये जो दूसरे जो स्यूडो ट्रीटमेंट्स हैं इनकी तरफ जाने की होड़ में क्यों लगे रहना। तो ये वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो और लोगों से इसको शेयर करें, चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह की और वीडियोस मैं बनाता रहूंगा, Hypnotherapy पे कुछ और कंटेंट जरूर डालूंगा। ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। धन्यवाद।